नमस्कार, बड़े बुजुर्गों द्वारा बताई गई kaam ki baaten. नंबर एक, कभी कभी नमक हल्दी में दो बूंद सरसों का तेल डालकर दांतों को उंगली से साफ करें, दांतों का कोई रोग टिक नहीं सकता। नंबर दो, बुखार में एक लीटर पानी उबालकर ढाई सौ एम एल कर लें। साधारण तापमान पर आ जाने पर रोगी को थोड़ा थोड़ा दें, दवा का काम करेगा। नंबर तीन, देसी गाय के घी का प्रयोग करें, अनेक रोग दूर होंगे, वजन नहीं बढ़ता। नंबर चार, ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें लोहे की कढ़ाई में ही बनाएं, आयरन की कमी किसी को नहीं होगी। नंबर पाँच, भोजन का समय निश्चित करें, पेट ठीक रहेगा। भोजन के बीच बात ना करें, भोजन ज़्यादा पोषण देगा। नंबर छः, रिफाइंड तेल के बजाय केवल तिल, मूंगफली, सरसों और नारियल का प्रयोग करें। रिफाइंड में बहुत से केमिकल होते हैं जो शरीर के कई बीमारियों के को पैदा करते हैं। नंबर सात, सोयाबीन वड़ी को दो घंटे भिगोकर मसल कर जहरीले झाग निकाल कर ही प्रयोग करें। नंबर आठ, केवल सेंधा नमक का प्रयोग करें, थायराइड, बीपी और पेट ठीक होगा। नंबर नौ, करेला, मेथी और मूली यानी कड़वी सब्जियां भी खाएं, रक्त शुद्ध रहेगा। नंबर दस, अदरक अजवाइन का प्रयोग बढ़ाएं, गैस और शरीर के दर्द कम होंगे। नंबर ग्यारह, रस निकले नींबू के चौथाई टुकड़े में जरा सी हल्दी, नमक व फिटकरी रख कर दांत मलने से दांतों का कोई भी रोग नहीं रहेगा। नंबर बारह, ज़्यादा से ज़्यादा मीठी नीम, करी पत्ता अपनी सब्जियों में डालें, सभी का स्वास्थ्य ठीक करेगा। धन्यवाद।